हाई फ्रेंट्स मैं हूं प्रियंक और आप सभी को स्वागत है मेरी चैनल लबली प्रियंक मैं जहां भी बाते करती हूं फैशन ब्यूटी एंड लाइफ इस्टाइट और आज किस वीडियो में आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूं बहुत ही यूनिक और ऐसा आपको फेस प्रियम बहुत जादा हो जाती है हमारे सकीन पके बहुत चपी की प्रबल्म होती है यह अपके यosureी यह नइई देखती है तो आज जो भी आपके यगी होगी ऐब के बात कर गई होगी यह की प्र दोरत को गया है ओपन पोरस की से तो आज मैं इसी टॉपिक पे बात करूंगे और आपको एक ऐसा पैक बताना बताऊंगी जिसे कि यूज करके आप अपने स्कीम की रंगत को निखार सकते हैं, इसकी टेक्चर को इंप्रूव कर सकते हैं, अपने स्कीम को साफ कर सकते हैं और बिल्कुल ग्लोई बना सकते हूं भी नेच्रल तरीके से, तो इसके लिए जो आपको चीजे चाहिए हूं, मैं आगे वीडियो के साथ कंटिन्यू करती हूं, अगर आपको मेरा वीडियो हेल्फुल लगता है, तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लीजेगा, लाइक, से और कमेंट करना मत भूलेगा और ऐसी वीडियो देखने के लिए, बेल आइगन पर प्रस कर दीजेगा, इससे मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचेंगे, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आगे फ्रेंट्स, यहाँ पर मैं एक बाउल में, यानि काच की बाउल में, एक चमच भढ़ करके डाल रही हूँ, बेसन, जड़ासा, हल्दी, हल्दी मैं होमेड यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो कस्तूरी हल्दी यूज़ कर सकते हैं, या अंबा हल्दी यूज़ कर सकते ह और मैं यहाँ पे घर की बनी हुई दही योज कर रहे हूं और फ्रेंट्स मैं आपको बता दूए कि बेसन, हल्दी और दही ये तीनों चीजों में इतने अच्छे गुन पाये जाते हैं जो हमारे तोचा की रंगत को निखारने में हमारे चेहरे से हलके फुल के दाग धबा को हटाने में और भी हमारे चेहरे को ग्लोई बनाने में बहुत मदद करती है तो आपको कुछ इस तरीकी का स्मूथ पेस्ट बना लेना है और बस इसे 10-15 मिनट के लिए अपने फेस पे अपलाई करना है तो चलिए मैं आपको बता दूए किसी कित कैसे अपलाई करना है कितनी देर के लिए छोड़ना है तो यहां पे मैं आपको मैंने अपना चेहरा पानी से एक बार में वाश करके आग के ड्राई कर चुकी हूँ उसके बाद मैं पूरे फेश और गर्दन पे लगाऊंगी गाइस मैं आपको बता दूँ कि बेसन एक ऐसा फेस वाश है नैच्रल प्र **Bright up होती है,forest up होती है, रंगत को निखारने में बहुत मदद करता है, और जो भी चेहरे पे जो टैनिंग की, जो प्रॉब्लेम होती है, हमारी uneven skin tone हो जाती है उसको ये complete तरीके से आपको बहुत अच्छे से धीरे धीरे आपके चेहरे की निखार को बहुत दुगनी रफ्तार से बढ़ाता है तो मैं आपको बता रही हूँ कि आप इस चीज़ को घर में बहुत आराम से ट्राइ कर सकते आप इसे as a face wash रोज यूज़ कर सकते नहीं तो आप week में दो से तीन वार यूज़ कीजी आपको फर्क दिखने लगेगा और फ्रेंड्स आपको मैं बता दू कि जो हमारे बेसन की जो एंटी मेक्टरवाइल प्रोपर्टीज जो पाई जाती है जिसे कि हमारे स्कीन की जो भी गंदगी होती है यह डेट सेल होता है उसको बेसन बहुत अच्छे तरीके से रिमूव करता है और हल्दी एंटी करती है जिसकी वजह से हमारे तोचा के जो भी प्रॉब्लम्स होते है जैसे डलने सोना रिंकल आना स्किन डल हो जाती है ग्लोई बिल्कुल आपके चेरे पर चमक नहीं दिखती है तो यह सारी चीजों को यह हटा करके हमारी स्कीन को बहुत अच्छे से इंप्रूफ करता है और फ्रेंट्स यहां पर मैंने इसे 10-15 मिनिट के जब तक यह ड्राई ना हो जाए और आपको बिल्कुल नॉर्मल वे में आपको इसे ड्राई करना है और ड्राई करने के बाद जब मैं इसे रगर रगर के हटाती हूं तो जो भी मेरे स्किन के जो गंदगी होती है और जो आपकी ऑईली टेक्शर होती है यह नॉर्मल टू ऑईली स्किन टाइप के लिए बहुत अच्छा है और जिनकी ऑईली स्किन होती है उनकी तुछा बहुत ज्यादा उनको पिंपल्स की प्रॉब्लम होती है और उपन पोर्स की प्रॉब्लम होती है तो उनके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल होता है यह पैक और यह आपके जब फेस पर अप्लाई करके जब आपके से हटाते हो तो देखिए बिफोर एंद आफ्टर का आपके रिजल्ट आपके सामने मेरी स्किन कितनी साफ दिख रही है बिल्कुल इवन स्किन टोन दिख रहा है और मेरे स्कि ाइफेर इसकी फञेधे आपको तुरंत दिखेगा जर। अपनी स्किन को ट।च करोंते को लगेगा कि आपकी स्किन बहुत चिकनी आइस ने मतीं स्मूथ बनाता है आपके टेक्श्यर को और आप की स्किन को प्राइटप और लाइट प करने भी मदद मिलता है तो .... आ इसे यूज कीजिए इसे इस्तिमाल कीजिए और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता तो एक लाइक जरूर कीजिएगा मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो